नमस्कार दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हर सपना कुछ कहता है तो दोस्तों हमिशा किता समय शुएता फिर से आपके सामने उपस्तितु आपकी सपनों की समझाओं का हल लेकर तो दोस्तों आज सपनी की स्रीज में हमारे विश्य है सपनी में बटरफ्लाई जिसे आप इंगलिश में बटरफ्लाई कहते हैं और हिंदी में आप तितली कहते हैं उसे देखने का क्या मतलब होता है दोस्तों सपने में तितली देखना साइकलोजिक लिए बताता है कि जब आप जीवन में किसी बड़ी बदलाव ट्रांजिशन या नवीन च जिन्दिगी में एक बहुत बड़ा पॉजिटिव बदलाव आ रहा है इसके अलावा जब आप बहुत खुश होते हैं बहुत प्रसन्न होते हैं आंत्रिक रूप से बहुत खुशी है आपके अंदर भरी हुई होते तब भी आपको बटरफ्लाई देखते हैं खासकर फूल सारे से पदोशीकिlic से बहुत सारे मिलन बनतीम आता है । बहुत सारी सिचुईशन से बहुत सारे मिनिन कीत इए जैसे कि यह सपनी में कुकून देखते हैं Britney का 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 खासकर आप देख रहे हैं कि कुकून से बटरफलाई निकल रही है ति निकल रही है मतलब कुश पर र पर यह है कि आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा पॉजिटिव बदलाव आने वाले समय में होने वाला है। ठीक है कि यह बदलाव धीरे-धीरे होगा लेकिन बहुत पॉजिटिव होगा। इसके अलावे यदि सपने में बटरफ्लाई को फूलों पे बैठावा देखते हैं तो बहुत शप्सस्पना है यह नवीन रिष्टों के बनने धनात्मन या प्रीम प्रापती के संयूग के बारे में संकेत करता है, निकट भवश में, इसके अलाबा यदि आप सपने में तितली को पकड़ लेते हैं, तो बहुत शुब सपना है, खुशी प्राप्ति और नवीन रिलेशन्शिप्स के जो आपके जीवन में उननत्ती में साहेका है, उस ओर संकेत करता है, तितली को मार डालने, तितली को मार डालने एक शुब सपना नहीं है, यह लाइफ में किसी समस्या के आने के ओर संकेत करता है, और यदि आप सपने में खुद को तितली को मारते वे या घायल करते वे देखते हैं, तो यह निकट भवश में किसी प्रेम के संबंद में आपका जो भी जो प्रेम है और उसके अलावा वह भी जो आपके निकट है या जो आपके फ्रेंड्स हैं उन में से किसी के साथ आपके संबंदों में खटास आने के ओर संकेत करता है, इसके अलावा दिया आप सपने में देखते हैं कि तितली एक फू से दूसरे फूल पे जा रही है, बहुत शुभू नहीं होता है कुछ कल्चर में कहाच कर जापनीस कल्चर में सफेद तितली को देखना शुभ नहीं माना जाता वहाँ इसे बिमारी के और संकेत माता है लेकिन हमारी कल्चर में सफेद तितली को देखना पीस और चेंज को बताता है मतलब जब जीवन में शान्ती आएगी या आप relaxed मैसूस करेंगे तब भी आपको सफेद तितली के सपने दिखाई देते हैं लेकिन ज़्यादा तर इनका जो सपना होता है बेस्टिन एस्ट्रोलोजी में से अच्छा नहीं माला राता है यदि सपने में तितली हाथ पर वैड़ जाए तो यह एक अच्छा सपना है और खासकर यह सपना psychological होता है बहुत extent पर यह बताता है कि यह time है अपनी आपको express करने का खुद को express करने का हो सकता है कि आप अपने आपको सही रंग से दुनिया के सामने present ना कर पारें अपनी बात को ना कह पारें तो यह समय है कि आप अपनी बातों को द्रड़ता के साथ लोगों के सम्मुक कहें और शायद यह समय इतना positive है कि वो आपका जो भी आप कह रहे हैं या जो आप अपने आपको express कर रहे हैं उसका recognition आपको जल मिल जाए इसके लावे दिस अपनी में आप काली तितली देखते हैं तो यह जिंदगी में बहुत बड़े बदलाव की और संकेत करता है यह बदलाव के साथ नवीन उनत्ति की और भी संकेत करता है और खासकर आप जब किसी डाक रंग की तितली को देखते हैं तो यह आपकी जिंदगी में आपको एक तरह से साइकलोजी के लिए सपना आपको बताता है कि आप जो भी situation अपनी जागरो तवस्था में जी रहे हैं उसमें आपको अपनी समस्याओं के हल के लिए नवीन अप्रोच की तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दिवी जानकारी पसंद आई होगी ऐसे रोचक जानकारे को लिए कृब्ब्य आप हमारे चानल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें अब तक के लिए दोस्तों नमस्कार